जब जॉब चाहिए सरकारी तो इंडिया करे Adda247 पर तैयारी। Adda247, India number one government job preparation app.
Hello everyone, good morning, welcome to the session. आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Adda247 PCS YouTube channel पर। मेरा नाम है करुणा और बज चुके हैं 11 जब होती है हमारी पॉलिटी की क्लास। तो कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल है आप सभी के? Very good morning Kaushambi, good morning Radha, good morning Sam, good morning Sunny, Mansi, Sumedh, very very good morning बच्चा, क्या हाल चाल है आप सभी के? गुड मॉर्निंग सचिन, अरे वाह क्या बात, आज आपको कैसे मैडम की याद आ गई? Good morning Radhika, good morning Sachin Yadav, good morning Neha. इतना लेट कौन आता है? नहीं नहीं मैं लेट नहीं हुई हूँ, ये स्टूडियो मिलने में देरी हो गई, इसलिए अपन लोग थोड़े से लेट हो गए क्योंकि ऑलरेडी सभी स्टूडियोज में क्लासेस चल रही थी। चलिए, क्या हाल चाल है आप सभी के? I hope मस्त होंगे आप लोग, मजे में होंगे, है ना। तो जल्दी से फटाफट एक बार सेशन को ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि अपन लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग आज जो पढ़ेंगे वो शेड्यूल्स पढ़ेंगे, अनुसूचियां। शेड्यूल्स बहुत इजी टॉपिक भी है और बहुत सारे क्वेश्चंस भी आपके schedule से आते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इजी भी है और ट्रिक भी है इन्हें याद करने के लिए। तो इसीलिए सबसे पहले समझेंगे कि कौन सा schedule क्या कहता है और फिर हम लोग ट्रिक डिस्कस करेंगे जिस ट्रिक की हेल्प से आप इन्हें याद कर सकते हैं। अच्छा, अभी थोड़ी ठीक है, तो शुरू करते हैं अपने शेड्यूल्स के टॉपिक को। एक बार सभी लोग सेशन को जल्दी से लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो भी न्यू है। जल्दी से ये काम जल्दी से कर दो, जल्दी से। मैम छुट्टी काट के देखा क्या आप live ही हो ना? अच्छा चूटी काट के देखा, हाँ हाँ चूटी काट के देख लो, live ही हूँ। तो हम लोग पढ़ेंगे शेड्यूल्स। शेड्यूल्स है क्या, अनुसूचियां है क्या, सबसे पहली तो ये बात उठी। शेड्यूल्स क्या है, अनुसूचियां क्या है? जो बातें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे संविधान के अलग-अलग आर्टिकल्स में मेंशन्ड है, अलग-अलग अनुच्छेद में दी हुई है, उन्हें क्लब कर कर हमने शेड्यूल्स में मेंशन किया है, प्लस एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के साथ मेंशन किया हुआ है। कहाँ? शेड्यूल्स में। जैसे कुछ आर्टिकल्स है जो लैंग्वेज की बात करते हैं, लेकिन कौन-कौन सी लैंग्वेज है इसके बारे में कोई जिक्र नहीं किया गया, तो एट्थ schedule के अंदर वो ऑफिशियल लैंग्वेजेस के बारे में जिक्र कर दिया। Good morning Mansi, good morning Sachin. Finally आज क्लास मिल ही गया मैम का। मा-, जय महादेव श्वेता, गुड मॉर्निंग रमनदीप बच्चा, गुड मॉर्निंग। तो हम लोग क्या करेंगे, अपने शेड्यूल्स में, अनुसूचियों में उन्हीं को डिस्कस करेंगे कि वो कौन-कौन से हैं। अब आप सब मुझे जल्दी से बताओ कि हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट कब किया था, हमने अपने संविधान को लागू कब किया था, बताओ। ऐसा लग रहा है जैसे आज हॉस्पिटल में क्लास हो रही है। अच्छा <coughs> बताओ जल्दी से कि हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट कब किया था।
तो हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को इम्प्लीमेंट किया था 26 जनवरी 1950 को। कब किया था मैम? 26 जनवरी 1950 को हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंट किया था, लागू किया था। तो जब हमने 1950 में अपना कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंट किया था तो तब हमारे पास आठ शेड्यूल्स थे। क्या थे मैम? तब हमारे पास आठ शेड्यूल्स थे, आठ अनुसूचियां थी। लेकिन अगर मैं एट प्रेजेंट अभी की बात करूं कि अभी कितने शेड्यूल्स हैं, तो अभी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बारह शेड्यूल्स हैं। कितने शेड्यूल्स हैं बच्चा? अभी बारह शेड्यूल्स हैं, बारह अनुसूचियां हैं। तो याद रखना है कि ओरिजिनली अगर वर्ड दे देंगे क्वेश्चन में तो आठ होगा, लेकिन अगर अभी का पूछेंगे तो अभी कितने हैं? बारह हैं। शीला अभी ठीक ठीक है, ठीक है। नहीं नहीं मानसी मैं नहीं भूली। गुड मॉर्निंग बच्चा, गुड मॉर्निंग। ले तो ली मैंने सबकी गुड मॉर्निंग। बहुत बढ़िया, वेरी गुड सुमित। चलिए देखो अब यहाँ पर आठ से बारह हुए, इसके मतलब चार अपन लोगों ने बाद में ऐड किए, तो उन चारों को बाद में ऐड करने के लिए हमने अमेंडमेंट किया होगा, संशोधन किया होगा। किया होगा या नहीं किया होगा? पहले तो सेशन को सब लोग लाइक करो, शेयर करो अपने सभी भाई बंधु मित्र मित्रियों में, सब में शेयर करो, सबको बुला कर लाओ। गुड मॉर्निंग वंदना, अभी ठीक ठीक है बच्चा। पता नहीं ऐसा लग रहा है जैसे बॉडी को मैं खींच रही हूँ अपने साथ कि चल मेरे साथ। छब्बीस जनवरी को कॉन्स्टिट्यूशन डे नहीं बनाते सुमित, छब्बीस नवंबर 1949 को बनाते हैं, जिस दिन हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट किया था। और एडॉप्ट कब किया था? छब्बीस नवंबर 1949, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया था। तो जिस दिन अपनाया था वो दिन कॉन्स्टिट्यूशन डे संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। बाकी अपना इम्प्लीमेंटेशन डे था 26 जनवरी 1950। कर दिया ना गड़बड़। गुड मॉर्निंग आकिब, अब आपकी तबीयत कैसी है? अच्छा किया अलका। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पहले एक एक करके schedule डिस्कस करते हैं कि कौन से schedule में किस बात का जिक्र किया गया है, फिर लास्ट में अपन लोग ट्रिक डिस्कस करेंगे जिस ट्रिक की हेल्प से हम इन्हें याद कर सकते हैं। अगर पहले ही ट्रिक बता दूंगी तो तुम लोग समझने में ध्यान नहीं दोगे, है ना। यहाँ तक कि यूपीएससी भी इतनी बार शेड्यूल्स के डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, मैच द फॉलोइंग में या स्टेटमेंट के फॉर्म में भी पूछता है। और अगर यहाँ से क्वेश्चन आ गया तो इससे इजी क्वेश्चन कुछ नहीं हो सकता। और अगर आपने मिस कर दिया ना तो फिर भगवान ही भरोसे है सारी की सारी चीजें, ठीक है। Good morning Suraj Kumar, very good morning. Likes पर सॉन्ग नहीं सुनाएंगे, लाइव पर हंड्रेड प्लस live, live सौ से ज्यादा लाइव, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से शेड्यूल्स हैं, कौन-कौन सी अनुसूचियां हैं, ठीक है। इसको जूम कर लेते हैं वरना तुम लोगों के अभी सारी की सारी क्या आ जाएंगी, वो आ जाएंगी कि मैम दिखाई नहीं दे रहा, मैम दिखाई नहीं दे रहा, है ना।
कहाँ पहुंच गए तुम, इतनी आप ऊपर कैसे पहुंच गए? चलिए देखिए, अगर अपन लोग शेड्यूल्स की बात करें, किसकी बात करें, शेड्यूल्स की, अनुसूचियों की बात करें, तो सबसे पहला फर्स्ट schedule क्या कहता है, ध्यान से सुनना कि फर्स्ट schedule क्या कहता है। फर्स्ट schedule पहली अनुसूची के अंदर स्टेट्स और यूटीज का नाम और उनका टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन दिया हुआ है। पहली अनुसूची के अंदर सभी राज्यों और केंद्र प्रदेशों के नाम और उनका क्षेत्र अधिकार दिया हुआ है। कौन सी अनुसूची में? फर्स्ट schedule में। जैसे अपन लोगों ने आर्टिकल्स पार्ट सीक्वेंशियली अरेंज किए गए हैं, तो जो बातें आर्टिकल वन टू फोर में मेंशन है वही सारी की सारी कहाँ मेंशन कर दी आपके इन शेड्यूल्स के पहले schedule के अंदर कि स्टेट्स और यूटीज का नाम और उनका क्षेत्र अधिकार कहाँ दिया हुआ है आपके फर्स्ट schedule में, पहले अनुसूची में दिया हुआ है। हाँ, आज मंटू कहाँ है, सचिन भी गायब है, बिल्कुल। दूसरा क्या है आपका सेकंड schedule के अंदर आपके अलग-अलग अधिकारियों के अलाउंसेस, विशेष अधिकार, भत्ते, वेतन दिए हुए हैं। किन किन के आप रिलेट करके याद रखो। जैसे सेंटर में प्रेसिडेंट होता है, ऐसे state में गवर्नर होता है। जैसे सेंटर में एमपी होंगे, ऐसे राज्य विधायिका के सदस्य। जैसे सेंटर में सुप्रीम कोर्ट के जजेस, ऐसे state में हाई कोर्ट के जजेस, है ना। आपके कैग, इन सब की जो भत्ते हैं, जो वेतन है, वो आपकी दूसरी अनुसूची में दिए हुए हैं। पूछ लेते हैं कि कौन-कौन से अधिकारी मेंशन है या कौन-कौन से अधिकारी मेंशन नहीं है। गुड मॉर्निंग आदेश, कोई बात नहीं बच्चा, कोई बात नहीं, अभी बेटर है। तुम सब लोग इतना ध्यान रखते हो। चलो देखो जरा किस किस की, हमारे प्रेसिडेंट के, भारत के राष्ट्रपति के, गवर्नर राज्यपाल के, लोकसभा, जैसे सेंटर में लोकसभा होता है ऐसे ही state में विधानसभा होता है। तो कैसे याद रखोगे रिलेट करके कि लोकसभा के और विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के जो हेड होते हैं वो कौन-कौन होते हैं, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं। तो लोकसभा और विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, जैसे सेंटर में राज्यसभा होती है ऐसे ही स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है। जैसे सेंटर में राज्यसभा ऐसे state में विधान परिषद होती है। तो उनके हेड कौन होते हैं आपके, चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन। तो सभापति और उपसभापति। और कौन कौन होंगे मैम, हमारे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस और कैग। याद रखना कि इलेक्शन कमिश्नर्स की नहीं दी हुई है, निर्वाचन आयुक्तों की नहीं दी हुई है। क्या करते हैं वो, पूछते हैं कि बताओ इनमें से, आज आप डॉक्टर लग रही है, डॉक्टर जैसा कोट क्यों है, डॉक्टर जैसा कोट नहीं है। <laughs> ये व्हाइट कलर की टी शर्ट जो है अड्डा की, वो व्हाइट, इसलिए आप डॉक्टर जैसा लग रहे हो। गुड मॉर्निंग राज। अच्छा अब तुम दूसरी आईडी से आ गए सचिन, बहुत बढ़िया। चलिए देखिए यहाँ पर CAG, controller and auditor general, तुम्हें नेहा की आईडी देख के कॉम्प्लेक्स फील हो रहा होगा ना, तो तुम दूसरी आईडी से आए हो अपनी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यही अड्डा की ड्रेस है क्या? अरे टी शर्ट है, टी शर्ट, ये हमें नई टी शर्ट्स मिली है, मैंने तुम्हें बताया तो था, रेड वाइट ग्रे और ब्लैक कलर की। तो आई मैंने ग्रे नहीं लिया, रेड वाइट और ब्लैक।
गुड गौरी बच्चा, गुड मॉर्निंग पूजा। कैग की याद रखना, इलेक्शन कमिश्नर्स निर्वाचन आयुक्तों की नहीं मेंशन की हुई है। फिर थर्ड schedule पर चलते हैं। थर्ड schedule में क्या दिए हुए हैं? ओथ और अफर्मेशन, शपथ और प्रतिज्ञा दी हुई है। पहले मुझे ये बताओ कि ओथ और अफर्मेशन में अंतर क्या है, जल्दी से बताओ कि शपथ और प्रतिज्ञा में अंतर क्या है। तुम लोगों ने भी बहुत कस्में वादे खा रखी होंगी किसी के साथ, निभाते हो या नहीं निभाते ये पता नहीं। Thank you Radha. हाँ मुझे पता था तुम्हें, तुम सचिन मैं समझ सकती हूँ तुम्हारी, तुम्हें वही। चलो जल्दी बताओ। हाँ ये सचिन बहुत पुराना स्टूडेंट है, आज इसे गलती से याद आ गई है मैडम की। चलिए जल्दी बताइए कि ईसीआई मेंशन नहीं है, बिल्कुल सही बात, वेरी गुड रुद्र। जल्दी से बताइए। यस राज, शपथ दिलाई जाती है और अफर्मेशन क्या होती है? सेल्फ प्रोमिसेस होती है, निभाते तो ये कोई भी नहीं है, है ना, जो खुद से किए वादे होते हैं। जैसे तुम लोग भी किसी के साथ शपथ खाते होंगे ना, कोई तुम्हें कसमें खिलाता होगा कि प्रॉमिस करो पक्का वाला कि वीकेंड पर आओगे, पक्का वाला प्रॉमिस करो कि ऐसे होगा, है ना, पक्का वाला प्रॉमिस करो कि टाइम निकाला जाएगा। मतलब वो तुम्हारे खुद के प्रॉमिसेस होंगे, जो भी तुम कस्में वादे खाते होंगे उनमें से निभाते कितने हो ये तुम्हें ही पता होगा कि कितने निभाते हो तुम लोग, है ना। फिर पक्का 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 वाला प्रॉमिस, पक्का वाला पक्का वाला प्रॉमिस। चलिए देखिए यहाँ पर तो ओथ क्या है आपकी शपथ और अफर्मेशन क्या है आपकी प्रतिज्ञा। तो थर्ड schedule में क्या मेंशन्ड है? सबकी शपथ और प्रतिज्ञा मेंशन्ड है, लेकिन कुछ की नहीं मेंशन्ड है, कुछ की नहीं मेंशन्ड है। किन किन की मेंशन्ड नहीं है ये भी याद रखना, किन किन की मेंशन नहीं है? हमारे प्रेसिडेंट की, राष्ट्रपति की, किस किस की नहीं दी हुई है मैम? हमारे प्रेसिडेंट की, राष्ट्रपति की, और किसकी मेंशन नहीं है? वाइस प्रेसिडेंट की, उपराष्ट्रपति की और गवर्नर राज्यपाल की। राष्ट्रपति की, उपराष्ट्रपति की और गवर्नर राज्यपाल की, इन सभी की शपथ और प्रतिज्ञा हमारे थर्ड schedule तीसरी अनुसूची में उपस्थित नहीं है। याद रखना इतनी बात, ठीक है। अच्छा करुणा बुआ की भतीजी, हाँ हाँ राधा बिल्कुल आ जाओ। चलिए वेरी गुड, नमस्ते संतोष, राधे राधे, बहुत बढ़िया। देखो सेशन को लाइक और शेयर कर दो, जब दो क्लासेस चल रही होती है ना तो इज्जत लाज सम्मान सबकी बात होती है, तो जरा सेशन को शेयर कर दो तो अच्छा लगेगा मुझे। गवर्नर, बहुत बढ़िया कौशाम्बी। देखिए तो देखो किस किस की यूनियन के मिनिस्टर, मैंने कहा रिलेट करके याद करो, तो सेंटर के मिनिस्टर मतलब state के मिनिस्टर्स भी दिए होंगे, एमपी मतलब एमपी दिए हुए हैं संसद के सदस्य, तो राज्य विधायिका के सदस्य भी होंगे, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस और हमारे कैग, और हमारे कैग इलेक्शन कमिश्नर्स की नहीं मेंशन है। देखो अब यही जैसे मैंने कहा था सेंटर के मिनिस्टर बोले तो state के मिनिस्टर, एमपी राज्य विधानसभा और विधान परिषद के भी सदस्य होंगे ही होंगे, फिर state लेजिस्लेचर के मेंबर और सुप्रीम कोर्ट के जज है तो हाई कोर्ट के जजेस भी दिए हुए हैं। फोर्थ schedule बहुत ज्यादा पूछा जाता है। फोर्थ schedule क्या है आपका? राज्यसभा में जो सीटों का आवंटन किया जाता है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी का, वो कौन सी अनुसूची के तहत किया जाता है? फोर्थ schedule कौन सी अनुसूची के तहत? चौथी अनुसूची के तहत किया जाता है। गुड मॉर्निंग खुशी बच्चा। यस, फोर्थ schedule के अकॉर्डिंग। गुड मॉर्निंग स्वीटी। चौथी अनुसूची के तहत राज्यसभा में सीटों का आवंटन किया जाता है। अब चलते हैं आगे फिफ्थ और सिक्स्थ schedule पर, पांचवी और छठी अनुसूची पर। फिफ्थ और सिक्स्थ को अपन लोग कंपेयर करके पढ़ेंगे जिससे कि तुम लोग कंफ्यूज ना हो जाओ। फिफ्थ schedule, पांचवी अनुसूची। पांचवी अनुसूची के अंदर क्या दिए हुए हैं आपके? Scheduled areas and scheduled tribes दिए हुए हैं, अनुसूचित क्षेत्र के बारे में मेंशन किया हुआ है। लेकिन दूसरी ही तरफ आपके सिक्स्थ schedule में ट्राइबल एरियाज दिए हुए हैं, आदिवासी क्षेत्र दिए हुए हैं, लेकिन चार स्टेट्स के। और वो चार स्टेट्स कौन कौन सी हैं? आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। चार स्टेट्स कौन कौन सी हैं? आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। मेरे साथ बोलो मातम या मेरा एटीएम। अब ये मत सोचना कि मैडम अपना एटीएम कार्ड दे देगी तुम लोगों को, हैं, या तुम मुझे दे दो, तो ऐसा हो नहीं सकता। तो क्या हो जाएगा? खुशी को इतनी खुशी हो रही है, वाह बहुत बढ़िया। मातम या मेरा एटीएम से याद रखना, एटीएम मनी से मत याद रखना, मनी से मणिपुर याद आएगा और एग्जामिनर ज्यादातर मणिपुर ऑप्शंस में देता है जिससे कि आप लोग कंफ्यूज हो जाए। यस प्रशांत, बोलो मेरे साथ एक बार क्या क्या होगा आपका। यस राधिका, एम से क्या है आपका? मेघालय। एम से क्या है? मेघालय। ए से क्या है? आसाम। ए से क्या है? आसाम। टी से क्या है मैम? त्रिपुरा है। और एम से क्या है आपका? मिजोरम है। एम से क्या है आपका? मिजोरम है। तो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवेंथ schedule. अच्छा अपन लोग कैसे हैं? फेडरल है, संघीय है या एकात्मक है? जल्दी बताओ मैम को फटाफट कि अपन लोग कैसे हैं, फेडरल है, संघीय या एकात्मक है। मैंने फीचर्स वाले कौन चैप्टर में आपको बताया था, जल्दी बोलो। यस, बहुत बढ़िया, अच्छा मैम मेरा ले लो, लेकिन पासवर्ड नहीं दूंगा, फिर मैं उसका करूंगी क्या? वाईफाई तो होगा। दो हजार की लिमिट रखी है, पांच हजार की। बफरिंग नहीं हो रहा है, हाँ बफर नहीं हो रहा बच्चा, सब कुछ ठीक है। Hello PCS aspirant, yes Ramandeep, बहुत बढ़िया। अपन लोग क्या है, सेशन को लाइक तो कर दो। यस अनुराधा, एक बार सेशन को सभी लोग लाइक करो, जो भी न्यू है वो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब भी कर लो, जल्दी से कर दो ये काम और सेशन को शेयर करिए आओ अपने सभी भाई बंधु मित्र मित्रियों में। सेवेंथ schedule क्या है, तो अपन लोग, मैंने पूछा कि फेडरल है या यूनिटरी है, संघीय या एकात्मक है, तो हम लोग फेडरल है, संघीय है, लेकिन कायदे में कैसे है, क्वाजी फेडरल है, अर्ध संघीय है। तो सेंटर और state के बीच, सेंट्रल गवर्नमेंट और state गवर्नमेंट के बीच, केंद्र और राज्य सरकार के बीच हमने शक्तियों का विभाजन किया हुआ है, पावर्स का डिवीजन किया हुआ है। क्या किया हुआ है मैम? पावर्स का डिवीजन किया हुआ है, शक्तियों का विभाजन किया हुआ है। कौन से schedule में? सेवेंथ schedule में शक्तियों का विभाजन। क्योंकि अपन लोग फेडरल हैं तो हमारे यहाँ सेंटर और state के बीच पावर्स डिवाइडेड है। और कितनी लिस्ट के फॉर्म में डिवाइडेड है? तो तीन लिस्ट के फॉर्म में। कितनी लिस्ट के फॉर्म में? तीन लिस्ट के फॉर्म में डिवाइडेड है। कौन कौन सी मैम? पहली है आपकी यूनियन लिस्ट संघ सूची, दूसरी है आपकी state लिस्ट राज्य सूची, और तीसरी है आपकी कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची। बहुत बढ़िया। पहला क्या है आपका? यूनियन लिस्ट संघ सूची, state लिस्ट राज्य सूची और कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची। ठीक है, देखो अब समझते हैं अपन लोग इनको। जब हम लोग बात करते हैं किसकी, यूनियन लिस्ट की, तो यूनियन लिस्ट के अंदर जो भी सारे के सारे मामले हैं, जो भी सारे के सारे मैटर्स हैं, उन पर कानून बनाती है हमारी यूनियन गवर्नमेंट। कौन कानून बनाती है? हमारी यूनियन गवर्नमेंट, केंद्र सरकार। मतलब केंद्र सरकार का विधायी अंग बनाएगा, और विधायी अंग बोले तो कौन? हमारा पार्लियामेंट, हमारा संसद बनाएगा। बहुत बढ़िया। कौन बनाएगा? हमारा पार्लियामेंट बनाएगा, संसद बनाएगा। जैसे कि डिफेंस, शेयर से रिलेटेड हो गए, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड हो गए, तो ये सारे मामले कहाँ है अपन लोगों की? यूनियन लिस्ट में है, संघ सूची में है। फिर दूसरा क्या है हमारा? State लिस्ट। दूसरा क्या है मैम? State लिस्ट, राज्य सूची। और state लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर लॉस कौन बनाता है? हमारी state की गवर्नमेंट बनाती है, राज्य की सरकार बनाती है, जैसे लोकल गवर्नमेंट हो गए। और थर्ड क्या है? थर्ड है हमारी कॉन्करेंट लिस्ट। क्या है मैम थर्ड हमारी? कॉन्करेंट लिस्ट, समवर्ती सूची। और कॉन्करेंट लिस्ट पर दोनों मिलकर लॉज बनाते हैं। कौन बनाते हैं? दोनों मिलकर लॉज बनाते हैं, मतलब यूनियन भी और state गवर्नमेंट, केंद्र और राज्य की सरकार दोनों मिलकर कानून बनाते हैं।
केंद्र और राज्य सरकार दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। अच्छा, दोनों के बनाए गए लॉज में अगर कोई क्लैश हो जाएगा तो किसकी बात मानी जाएगी? बताओ किसकी बात मानी जाएगी? जल्दी से बताओ कि अगर आप लोगों से पूछा जाए कि दोनों के बनाए गए लॉज में किसकी बात मानेंगे, यूनियन की या state गवर्नमेंट की? बोलो बोलो। अगर आपके पार्टनर कुछ कहें और पेरेंट्स कुछ कहें तो आप किसकी बात मानेंगे? यहाँ तो तुम पेरेंट्स का नाम लोगे, लेकिन मुझे पता है मानोगे किसकी। अच्छा, आज मैं इसरो की साइंटिस्ट लग रही हूँ, कभी तुम्हें मैं साइंटिस्ट लग रही हूँ, कभी मैं तुम्हें डॉक्टर लग रही हूँ। हाँ चलिए बताइए जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। किसकी बात मानोगे बच्चा? सेंट्रल गवर्नमेंट की, केंद्र सरकार की। राज्य सरकार की बात नहीं मानी जाएगी, केंद्र सरकार की बात मानी जाएगी अगर दोनों के बनाए गए लॉज में कोई भी क्लैश हो जाएगा। हेलो नाजिया, बहुत लेट हो गए बच्चे आप। अब कोई भी ऐसा मामला जो इन तीनों ही लिस्ट के अंदर नहीं है, ना यूनियन के अंदर है, ना state के अंदर है, ना कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर है, फिर उस पर लॉस कौन बनाएगा? तो कल को state गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट के बीच में क्लैश हो सकता है। वो कहेंगे कि इस पर हम कानून बनाएंगे, राज्य की सरकार कहेगी हम बनाएंगे, मोदी जी कहेंगे हम बनाएंगे, योगी जी कहेंगे हम बनाएंगे। फिर क्या होगा? तो अगर ऐसा कोई मामला है जो इन तीनों लिस्ट के अंदर मेंशन्ड नहीं है और आपस में केंद्र और राज्य सरकार ना लड़े, तो अपन लोग पहले ही कह दिए कि उन पर लॉज बनाने की पावर जो होगी वो सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी, केंद्र सरकार की होगी। मतलब उन पर कानून बनाएगा हमारा पार्लियामेंट। कौन कानून बनाएगा? हमारा पार्लियामेंट कानून बनाएगा, हमारा संसद कानून बनाएगा। और उसी शक्ति को हम लोग कहते हैं रेजिडरी पावर्स। क्या कहते हैं मेरे साथ बोलो एक बार, रेजिडरी पावर्स, आवश्यक शक्तियां। तुम्हें ऐसा फील ही नहीं होना चाहिए कि मैम ऑनलाइन पढ़ा रही है, ऐसे फील लो कि मैम ऑफलाइन पढ़ा रही है, तुम लोग मेरे साथ बैठे हो। काश मेरे पास एक डंडा होता और मैं तुम्हारी उससे पिटाई करती अगर तुम पढ़ते नहीं अच्छे से तो, है ना। बहुत बढ़िया। पार्लियामेंट, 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 संसद। गुड मॉर्निंग अनीशा, आप बहुत लेट आती हो आजकल। यस, तो कोई भी ऐसा मामला जो तीनों ही सूचियों में मेंशन नहीं होता, ऐसे मामलों पर कानून बनाने की शक्ति को ही रेजिडरी पावर्स, आवश्यक शक्तियां कहते हैं। और वो पावर हमने अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट को दी है, केंद्र सरकार को दी हुई है। जैसे स्पेस एक्सप्लोरेशन, साइबर क्राइम के मामले हो गए, ये सब रेजिडरी पावर्स के अंदर मेंशन्ड है। ठीक है। अच्छा राज, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
वेरी गुड। अब देखो अगर हम लोग बात करें अपने यूनियन लिस्ट, अपने state लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट्स की, तो पहले हमारे यूनियन लिस्ट में कितने सब्जेक्ट थे? 97 थे। कितने थे? 97। लेकिन अगर मैं अभी की बात करूं तो अभी कितने हैं मैम? 100। फिर state लिस्ट में कितने थे? 66। अभी कितने हैं मैम? 61। कॉन्करेंट लिस्ट में कितने थे? 47। अभी कितने हैं? 52। तो आप लोगों ने एक चीज नोटिस करी होगी कि यहाँ 5 कम हो रहे हैं और यहाँ 5 बढ़ रहे हैं, यहाँ 5 कम हो रहे हैं और यहाँ 5 बढ़ रहे हैं। तो जो ये 5 सब्जेक्ट्स हैं state लिस्ट से जो कॉन्करेंट लिस्ट में गए वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के थ्रू ट्रांसफर कर दिए गए। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 ने 5 मामले राज्य सूची से उठाकर कहाँ डाल दिए? कॉन्करेंट लिस्ट में, समवर्ती सूची में। ठीक है, यस, पहले 66 थे, अभी 61 है। मत सेशन को लाइक करो, शेयर करो, है ना, कटाओ मैम की बेइज्जती। और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को ही हम क्या कहते हैं? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को अपन लोग? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, मिनी संविधान भी कहते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सब्जेक्ट्स कैसे याद करें, बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट याद रखो, एक बार नजरों के सामने से निकाल लेना और फिर थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि कौन से यूनियन में, कौन से state में और कौन से कॉन्करेंट में है। बहुत बढ़िया। चलिए देखिए जरा कि कौन कौन से सब्जेक्ट थे जो आपके state लिस्ट से उठाकर कॉन्करेंट लिस्ट में समवर्ती सूची में डाल दिए गए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। तो कौन कौन से सब्जेक्ट है आपके? एडुकेशन, शिक्षा बहुत ज्यादा पूछा जाता है तो याद रखना। अगर पूछेंगे ओरिजिनली कौन सी लिस्ट में था तो ओरिजिनली था state लिस्ट, राज्य सूची में। अभी का पूछेंगे तो अभी किस में है वो? कॉन्करेंट लिस्ट में है, समवर्ती सूची में है। ठीक है, फिर देखिए फॉरेस्ट, जंगल, वेट्स एंड मेजर्स की जो यूनिट्स होती हैं, वाइल्ड एनिमल्स और बर्ड्स का प्रोटेक्शन, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को छोड़कर बाकी कोर्ट्स का ऑर्गेनाइजेशन और एडमिनिस्ट्रेशन कौन से schedule में है? कॉन्करेंट लिस्ट में है, समवर्ती सूची में। पहले किस में था? state में था, राज्य में था। बहुत बढ़िया। चलिए अब चलते हैं आगे एट्थ schedule पर, आठवीं अनुसूची के अंदर। आठवीं अनुसूची के अंदर क्या दी हुई है? 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस, 22 मान्यता प्राप्त भाषाएं दी हुई हैं। हमारे देश की क्या कोई नेशनल लैंग्वेज है? क्या कोई राष्ट्र भाषा, भाषा है? बताइए जल्दी से। Important ma'am please, subject important. अच्छा राधिका एक दिन डिस्कस कर लेंगे। चलो जल्दी से बताओ मैम को फटाफट कि क्या हमारी कोई नेशनल लैंग्वेज है। जल्दी से एक बार सभी लोग सेशन को लाइक करो, शेयर करो और बताओ कि क्या हमारी कोई नेशनल लैंग्वेज है। अनिशा ध्यान रखो अपना।
पहले कितनी थी? तो गोड लागत आनी। प्रणाम अजीत। पहले कितनी थी? तो पहले थी कितनी? 14 लैंग्वेजेस थी। कितनी? 14 लैंग्वेजेस थी, 14 भाषाएं थी। लेकिन एट प्रेजेंट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी लैंग्वेजेस हैं? 22 हैं। कितनी है बच्चा? 22 है। बहुत बढ़िया। कहाँ थे मंटू आप, इतना लेट आए हो आज? No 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 no, कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है, राष्ट्रभाषा नहीं है, ये मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं। कौन कौन सी है? असामीज, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया। अब उड़िया को क्या कहते हैं? उड़िया कहते हैं। क्या कहते हैं? उड़िया कहते हैं। आप बताओगे कि कौन से अमेंडमेंट से इसका नाम बदला गया था? जल्दी से बताओ। पंजाबी, संस्कृति, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, तमिल, तेलुगु, उर्दू, मलयालम, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी और मैथिली। इंग्लिश मेंशन्ड नहीं है, जो बहुत ज़्यादा बोली जाती है वो मेंशन्ड नहीं है, ठीक है, जो यूज भी होती है हमारे सारे ऑफिशियल वर्क्स में। बच्चा आकिब मेरे को नहीं आता अनब्लॉक करना, मैं बोलूँगी मैनेजमेंट से वो कर देंगे, ठीक है, वो मेरे को अपनी आईडी मैसेज कर देंगे कि कौन सी आईडी है। समझ गए इतनी? मेरे को नहीं आता यहाँ से, मेरे को सिर्फ ब्लॉक करना आता है, अनब्लॉक करना नहीं आता। तो अभी सेशन के बाद ना मैं टीम से बोलूँगी, वो कर देंगे, वो आप मेरे को मैसेज कर देना कि आईडी क्या है विमल की। गुड। देखिए अब आगे बढ़िए, हमने कौन कौन सी लैंग्वेजेस को बाद में ऐड किया था जरा देखो। ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से एक लैंग्वेज जोड़ी थी, कौन सी? सिंधी, 1967 में। सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से तीन जोड़ी थी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, 1992 में। 92 अमेंडमेंट एक्ट 2003 से चार जोड़ी थी, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। कौन सी जोड़ी थी मैम? बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। नाइन्थ schedule के अंदर, नौवीं अनुसूची के अंदर क्या दिए हुए हैं? लैंड रिफॉर्म्स, भू सुधार और जमींदारी सिस्टम का एबॉलिशन दिया हुआ है। अब जो आठ schedule थे वो आठ तो पहले से ही थे, लेकिन नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ अपन लोग बाद में ऐड किए। तो हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जब पहला अमेंडमेंट किया 1951 में, तभी हम लोगों ने नाइन्थ schedule, नौवीं अनुसूची को भी शामिल कर दिया, जो कि भू सुधार और जमींदारी प्रणाली को खत्म करता है। और इसके लिए अब 284 अधिनियम बना दिए गए। कहीं कहीं ये एक्ट्स भी पूछ लेते हैं कि कितने एक्ट्स बनाए हुए हैं, अभी तो 284 एक्ट्स बनाए हुए हैं। कितने? 284 एक्ट्स बनाए हुए हैं। यस, बीडीएमएस कैसे ही करके याद कर लो। अब एक बात बहुत ध्यान से सुनना, स्टेटमेंट के फॉर्म में ये चीज आती है, ध्यान से सुनो, ध्यान से।
जब फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1951 में, तो उसने नौवीं अनुसूची को ऐड किया और साथ-साथ ये बात भी बोली कि अगर नौवीं अनुसूची को लागू करने के लिए कोई भी कानून बनाया जाएगा, कोई भी लॉ बनाया जाएगा और वो आपका फंडामेंटल राइट वॉयलेट करता होगा, वो आपका मौलिक अधिकार वंचित करता होगा, तो आप उसे कोर्ट में जाके चैलेंज नहीं कर सकते। दैट मीन्स उसकी जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता, उसकी न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती। जुडिशियल रिव्यू का मतलब क्या होता है? जिसके तहत जुडिशरी चीजों को रिव्यू करती है, समीक्षा करती है। जुडिशियल रिव्यू कहूं या न्यायिक समीक्षा कहूं या न्यायिक पुनरावलोकन कहूं, बात एक ही है, ठीक है। जुडिशरी चीजों को देखती है कि आपकी सरकार संविधान के अनुसार काम कर रही है या नहीं कर रही है, ठीक है। न्यायिक समीक्षा जिसके तहत कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी, संवैधानिकता चेक की जाती है। तो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 से ये कहा कि नौवीं अनुसूची के तहत बनाए गए कानूनों की न्यायिक समीक्षा नहीं होगी, मतलब उसे इम्यून कर दिया जुडिशियल रिव्यू से। लेकिन 2007 में आईआर कोहलियो केस में जब हमारे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जुडिशियल रिव्यू हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक फीचर है, तो फिर जब बेसिक फीचर डिक्लेयर कर दिया, इसका मतलब उसे किसी भी तरीके से उसमें कोई बदलाव नहीं किया जा सकता। तो जब आईआर कोहलियो केस में ये बोल दिया गया कि ये हमारे संविधान की मौलिक विशेषता है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अप्रैल 24, 1973 के बाद जो भी कानून बने हैं उन सब कानून की न्यायिक समीक्षा की जाएगी। क्यों अपन लोगों ने 1973 चूज किया? 1973 में क्या हुआ था? केबीसी, केशवानंदा भारती केस। मतलब 1951 से 1973 के बनाए गए कानूनों की कोई न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती, लेकिन 1973 के बाद जो भी कानून बने हैं उन सब की न्यायिक समीक्षा हो सकती है। और 1951 वाले अमेंडमेंट ने कहा था कि न्यायिक समीक्षा नहीं होगी, लेकिन अगर मैं पूछूं कि आज न्यायिक समीक्षा की जा सकती है या नहीं, तो हाँ या ना। और आपको पता है ना कि आपकी BPSC के असिस्टेंट वेस्ट मैनेजमेंट ऑफिसर की डेट आ गई है, एग्जाम डेट आ गई है 12 नवंबर, है ना। चलिए बताइए जल्दी से। कोई बात नहीं मंटू, कोई बात नहीं। सेशन को थोड़ा सा लाइक कर दो, शेयर कर दो तो अच्छा लगेगा मुझे भी। चलिए जल्दी बताओ मैम को फटाफट कि अभी न्यायिक समीक्षा होगी लॉस की या नहीं होगी, हाँ या ना। सब लोग आंसर दिया करो, सब लोग, एटलीस्ट मुझे पता तो लगे कि तुम लोग पढ़ रहे हो या नहीं पढ़ रहे हो। सब लोग आंसर दो जल्दी से।
Yes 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 yes, पक्का यस हो जाएगा, पक्का यस, बहुत बढ़िया। अभी न्यायिक समीक्षा की जा सकती, बारह बार क्लियर तो दिख रहा है अजीत बच्चा, साफ साफ दिख रहा है। यस, अभी न्यायिक समीक्षा हो सकती है, ठीक है, तो अब हो सकती है। टेंथ schedule पर चलते हैं, दसवीं अनुसूची पे। दसवीं अनुसूची को हमने ऐड किया था फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से। किससे ऐड किया था मैम? फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से। आया राम गया राम, है ना, सुना है ना आपने? एंटी डिफेक्शन लॉ जिसे कहते हैं अपन लोग, दल बदल प्रावधान कहते हैं। क्या कहते हैं दसवीं अनुसूची के अंदर? एंटी डिफेक्शन लॉ है, दल बदल प्रावधान है कि हमारे संसद और राज्य विधायिका के सदस्यों पर दल बदल प्रावधान जो लगेगा वो दसवीं अनुसूची के अंदर मेंशन किया है, जिसे ऐड किया गया था फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 के थ्रू किया गया था। क्या कहता है ये दल बदल? तो ध्यान से सुनना कि दल बदल हमारे देश के अंदर चार मामलों में लगता है। कितने मामलों में? चार मामलों में। और जिस भी सदस्य पे दल बदल लगेगा तो डिसीजन लेगा उसके हाउस का हेड। मतलब अगर लोकसभा या विधानसभा के सदस्य पर दल बदल लगा तो डिसीजन कौन लेगा? हमारा स्पीकर, अध्यक्ष। क्यों? क्योंकि लोकसभा और विधानसभा का हेड होता है अध्यक्ष। लेकिन अगर राज्यसभा या विधान परिषद के सदस्य पे लगा तो डिसीजन लेगा चेयरमैन। क्यों? क्योंकि चेयरमैन ही राज्यसभा और विधान परिषद का हेड होता है। तो अगर राज्यसभा के सदस्य पे लगेगा या विधान परिषद के सदस्य पे लगेगा तो निर्णय लेगा सभापति। लेकिन अगर लोकसभा या फिर विधानसभा के सदस्य पे लगेगा तो निर्णय लेगा स्पीकर, अध्यक्ष। और ये जो सेशन को छोड़ छोड़ के जा रहे हैं ना, वो देख लेना कि धोखेबाज हैं वो बिल्कुल। यस, आया राम गया राम। कब कब लगता है एंटी डिफेक्शन लॉ? चार केसेस में लगता है। कब कब लगता है? चार केसेस में। कौन कौन से? कि अगर कोई कैंडिडेट है, ठीक है, कोई कैंडिडेट है किसी पार्टी से चुनाव लड़ा, मान लो बीजेपी से चुनाव लड़ा, ठीक है, जीत भी गया और सदस्य बन गया, ठीक, लेकिन फिर उसने अपनी पार्टी से रिजाइन कर दिया, त्याग दे दिया और फिर किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लिया, मान लो कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया, तो फिर ऐसे कैंडिडेट पर क्या लग जाएगा? दल बदल लग जाएगा। क्या लग जाएगा ऐसे कैंडिडेट पर? दल बदल। लेकिन अगर पार्टी आपस में खुद से संगठन कर रही है या फिर किसी पार्टी के दो तिहाई सदस्य रेजिग्नेशन लेटर दे देते हैं तो तब दल बदल नहीं लगता है, तब दल बदल नहीं लगता है, ठीक है।
और कब लगता है कि अगर कोई कैंडिडेट है और वो अपनी पार्टी की बात नहीं मानता, जैसे तुम लोग किसी की बात ना मानो तो फिर तुम ब्लॉक हो जाते होंगे, हो जाते हो क्या ब्लॉक? अगर कोई अपनी पार्टी की बात नहीं मानता है या फिर पार्टी के अगेंस्ट जाकर वोट कर रहा है या कर ही नहीं रहा है उनके अकॉर्डिंग, तो फिर ऐसे केस में भी क्या लग जाएगा? दल बदल लग जाएगा। क्या लग जाएगा ऐसे केस में भी? दल बदल लग जाएगा। ठीक है पूजा, ठीक है, गुड। अब बाकी दो केस क्या होते हैं? अगर कोई नॉमिनेटेड कैंडिडेट है, कोई नामित सदस्य है, क्या है? अगर कोई नॉमिनेटेड कैंडिडेट है, कोई नामित सदस्य है, तो इनके पास छह महीने का टाइम होता है। कितने महीने का टाइम होता है? छह महीने का टाइम होता है। अगर छह महीने के बाद ये किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेंगे तो फिर इन पर भी दल बदल लग जाएगा। मतलब छह महीने के अंदर अंदर करेंगे तो दल बदल नहीं लगेगा, छह महीने के बाद करेंगे तो दल बदल लग जाएगा। ठीक है, यस, ठीक है अनुराधा बच्चा, ठीक है, जैसे आप लोग कंफर्टेबल हो वैसे वैसे आराम से पढ़ो। अपन थोड़े से पीछे हैं तो थोड़ा सेशन को शेयर कर दो। जिद्दी ग्रुप में बहुत लोग हुए हैं मैम। अच्छा ब्लॉक, हाँ बिल्कुल होते ही हैं, क्या करें, तुम लोग बातें इतनी करते हो ग्रुप में तो मुझे एट the end block करना पड़ता है। Good afternoon Shubham Maurya. Yes, अगर कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, क्या है कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट? इंडिपेंडेंट कैंडिडेट बोले तो कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी भी पार्टी से चुनाव नहीं लड़ता, वो चुनाव लड़े और जीत भी गए और जीतने के बाद किसी पार्टी को ज्वाइन कर लें तो उन पर दल बदल लग जाएगा। जैसे बढ़िया थे शादी से पहले सब कुछ बढ़िया, लेकिन शादी होते ही वो व्यक्ति बदल जाए तो फिर बदल दोगे क्या उस व्यक्ति को? हाँ ऐसा मतलब छह महीने तक धोखाधड़ी दे, छह महीने का उसे टाइम दिया है तब तक धोखाधड़ी हुई तो चलेगी, लेकिन छह महीने के बाद तुम कहीं नहीं जा सकते, फिर परमानेंट उसी इंसान के हो जाओ, ऐसे याद रख लो। Because I am good girl. ये जिद्दी हीरा, आप अच्छी बच्ची हैं। चलिए बहुत बढ़िया, समझ आ गई ये चारों मामले की, ये चारों केसेस कौन कौन से होते हैं जब दल बदल लगता है, है ना? फिर ऐसे कि तुम शादी से पहले तो ऐसे थे या ऐसी थी, लेकिन शादी होते ही तुम बदल गए, ऐसा कुछ है? चारों मामले समझ आए, हाँ या ना, यस और नो, जल्दी से आंसर दो कि चारों मामले समझ आ गए आप लोगों को। ओके श्वेता, बताओ बताओ, सेशन को थोड़ा लाइक कर दो, शेयर कर दो, अच्छा लगेगा।
फिर से एक्सप्लेन करो राज, सुनो फिर से। देखो, नामित सदस्य के पास छह महीने का टाइम होता है, छह महीने के अंदर अंदर किसी पार्टी को ज्वाइन करेगा तो चलेगा, लेकिन छह महीने के बाद करेंगे तो दल बदल लगेगा। कोई भी ऐसा इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है जो किसी पार्टी से चुनाव नहीं लड़ रहा, वो लड़े, वो चुनाव जीत भी गए, लेकिन जीतने के बाद किसी पार्टी को ज्वाइन कर लेंगे तो फिर उस पर दल बदल लग जाएगा। ठीक है, समझ आ गया आंसर, बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं आगे, दस तक आप सभी को समझ आ गया होगा। आप चलते हैं अपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ schedule पर। ग्यारहवीं अनुसूची क्या कहती है, तो जरा सुनिए। ग्यारहवीं अनुसूची आपकी पंचायतों से संबंधित है। किससे संबंधित है मैम? पंचायतों से संबंधित है, जिसके अंदर उनतीस मामले हैं जिन पर कानून पंचायत बनाती है। इसे ऐड किया गया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992। कहीं कहीं आप 1993 देखते हैं, वो इसीलिए क्योंकि इसे फर्स्ट जून सॉरी 24 अप्रैल 1993 को इम्प्लीमेंट कर दिया गया था, तो वो इम्प्लीमेंटेशन ईयर मेंशन कर देते हैं इसीलिए। ठीक है, यस, तभी वो 1993 मेंशन कर देते हैं। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेल्थ schedule पर, बारहवीं अनुसूची में। ट्वेल्थ schedule में क्या है आपकी म्युनिसिपैलिटीज है, नगर पालिका है। क्या है? म्युनिसिपैलिटीज, नगर पालिका, जिसके अंदर 18 मैटर्स हैं जिन पर कानून हमारी म्युनिसिपैलिटी बनाती है, नगर पालिका, और इन्हें ऐड किया गया था थ्रू सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992, जिसे इम्प्लीमेंट किया गया था फर्स्ट जून 1993 को। कब? फर्स्ट जून 1993 को। तो इन 18 मामलों पर कानून कौन बनाता है? हमारी म्युनिसिपैलिटी बनाती है, हमारी नगर पालिका बनाती है। तो ये थी हमारी 12 अनुसूचियां। अब अपन लोग करेंगे ट्रिक डिस्कस। बोले तो रेडी हो तुम लोग ट्रिक डिस्कस करने के लिए? ट्रिक क्या है मेरे साथ बोलो। टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, बोलो बोलो, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम। जब से हमारे नए प्रधानमंत्री बने हैं तब से हमारे पुराने प्रधानमंत्री रो ही रहे हैं। जब से मोदी जी आए हैं तब से योगी, तब से मनमोहन जी रो ही रहे हैं, रो ही रहे हैं। मोदी जी योगी जी को ज्यादा याद रहते हैं ना, सेंटर और state का अपन लोग एग्जाम्पल देकर पढ़ते हैं। मतलब जब से कोई नया आपकी जिंदगी में आया है तो पुराने वाला रो ही रहा है, ऐसा कुछ। मैम सेवेंथ वाला एक बार और समझा दीजिए। सचिन अभी अभी ये मैं ट्रिक बताते बताते समझा दूंगी सेवेंथ वाला फिर से। Good morning X Y Z, you are too late. Tears of old PM, एक बार सभी लोग लिखकर दिखाओ कि टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, जल्दी से लिखकर दिखाओ सब लोग टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, जिससे आपको ये याद रहे।
सेवन के अंदर क्या किया हुआ है हमने, सेंटर और state के बीच पावर्स डिवाइड की हुई है तीन लिस्ट के फॉर्म में, यूनियन, state और कॉन्करेंट। यूनियन के मामलों पे सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बनाएगी, state के मामलों पे राज्य की सरकार और कॉन्करेंट पे दोनों मिलकर बनाएंगे, और तीनों में कोई भी नहीं है तो सेंटर कानून बनाएगा और उसी को रेजिडरी पावर्स कहते हैं। ठीक है, किसी बच्चे को समझना था, बहुत बढ़िया। अब टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम के अंदर कितने लेटर्स हैं बताओ, कितने लेटर्स हैं? मैंने पूछा कितने लेटर्स हैं, अगर पूछूं कितने वर्ड्स हैं तो क्या आंसर होगा? तुम लोग बहुत इंग्लिश पढ़ते होगे ना, चलो बोलो जल्दी से, बस हल्का आगे ही ये बता रहे हैं। कितने लेटर्स हैं? बारह लेटर्स हैं। कितने? बारह लेटर्स हैं। schedule भी कितने हैं? बारह हैं। वर्ड्स कितने हैं? चार। अब देखो कैसे कैसे कौन किस किस को रिप्रेजेंट करता है। पहले लिखो टीयर्स, क्या लिखोगे? टीयर्स। एक एक लेटर एक एक schedule को रिप्रेजेंट करता है। First, second, third, fourth, fifth. मुझे उम्मीद है रोमन नंबर सबको आते होंगे। फर्स्ट schedule के अंदर क्या दी हुई है? टेरिटरीज दी हुई है। क्या दी हुई है फर्स्ट schedule के अंदर? टेरिटरीज, क्षेत्र, राज्य संघ क्षेत्रों का नाम और उनके टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन, क्षेत्र अधिकार दिया हुआ है। सेकेंड schedule के अंदर क्या दिए हुए हैं? अलग अलग अधिकारियों के एमोल्यूमेंट्स दिए हुए हैं, भत्ते, वेतन, है ना, विशेष अधिकार दिए हुए हैं। थर्ड में क्या दी हुई है? शपथ और प्रतिज्ञा दी हुई है, अफर्मेशन दी हुई है, शपथ और प्रतिज्ञा दी हुई है। कौन सी अनुसूची में? तीसरी अनुसूची में। फोर्थ में राज्यसभा की सीटों का आवंटन दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? राज्यसभा की सीटों का आवंटन दिया हुआ है। बहुत बढ़िया। फिफ्थ में क्या दिए हुए हैं आपके? शेड्यूल्ड एरियाज दिए हुए हैं। क्या दिए हुए हैं? शेड्यूल्ड एरियाज दिए हुए हैं, अनुसूचित क्षेत्र दिए हुए हैं। टीयर्स, टीयर्स से हो गए ये पांच schedule. फिर टीयर्स के बाद क्या था? ऑफ। टीयर्स के बाद क्या था बच्चा? ऑफ था। तो ऑफ, ओ में क्या है आपका? सिक्स्थ schedule, और एफ से क्या है आपका? Seventh schedule. सिक्स्थ में क्या है? अदर ट्राइबल एरियाज, अन्य आदिवासी क्षेत्र। चार राज्यों के आदिवासी क्षेत्र दिए हुए हैं। जरा बोल कर दिखाओ कि वो चार राज्य कौन से हैं जिसके आदिवासी क्षेत्र यहाँ दिए हुए हैं। कैसे तुम लोग इतने लेट होते हो? हाँ चलिए बताइए जल्दी से फटाफट, मैं एक दिन डिस्कस कर लूंगी हरिओम उन विषयों को, ठीक है। सेशन को सभी लोग एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए। ठीक है संतोष बच्चा, मैं अभी करवाऊंगी सेशन के बाद मैनेजमेंट के पास जाके, मुझे नहीं आता अनब्लॉक करना, मैं बोली तो थी अभी।
यस सुमित, मेरा एटीएम या फिर मातम। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, बोलो। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। बहुत बढ़िया मानसी। फिर एफ में क्या है, सेंटर और state के बीच पावर्स को डिवाइड किया हुआ है, और सेंटर और state के बीच पावर्स डिवाइडेड होती हैं तो ये किसकी विशेषता होती है, संघीय सरकार की। किसकी विशेषता होती है, संघीय सरकार की होती है, मतलब ये संघीय प्रावधान है, फेडरल प्रोविजन है। टीयर्स ऑफ ओल्ड, ओ से क्या है आपकी एट्थ schedule, एल में क्या है नाइन्थ schedule, डी में क्या है टेंथ schedule. बाईस ऑफिशियल लैंग्वेजेस दी हुई हैं, बाईस मान्यता प्राप्त भाषाएं दी हुई हैं आठवीं अनुसूची के अंदर। नाइन्थ में क्या है आपका लैंड रिफॉर्म्स, भू सुधार और जमींदारी प्रणाली को खत्म करता है। बताना मुझे कि कौन से अमेंडमेंट से ऐड किया गया था इसको, कौन से अमेंडमेंट से ऐड किया गया था इसको, बोलो कौन से अमेंडमेंट से ऐड किया गया था। निधि गुड मॉर्निंग, कहाँ गायब रहती हो बच्चा तुम आजकल, कहाँ कहाँ रहती हो? हाँ विमल को भी, अच्छा हाँ मेरे को आईडीज दे दे देना आप, जिन जिन की भी है, जो भी आईडी है मैं सर्च करा कर करा दूंगी। यस, फिर टेंथ में क्या दिया हुआ है आपका, डिफेक्शन लॉ दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है टेंथ में, डिफेक्शन लॉ दिया हुआ है, दल बदल कानून दिया हुआ है, जिसे अपन लोगों ने ऐड किया था फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से। किससे किया था, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Next, tiers of old PM, PM P से क्या है आपका पंचायत, और एम से क्या है आपकी म्युनिसिपैलिटी। इन्हें हमने ऐड किया था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 से, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992 से, जिसके अंदर कितने मामले हैं, बोलो बोलो, इसके अंदर कितने मामले हैं, 29 मैटर्स। और ट्वेल्थ schedule में दी हुई है म्युनिसिपैलिटी, नगर पालिका, जिसके अंदर 18 मैटर्स हैं जिन पर कानून बनाती है हमारी म्युनिसिपैलिटी नगर पालिका। कौन से अमेंडमेंट से ऐड किया था, तो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 से। कहाँ रह गए थे अमित, आज तो आप बहुत लेट हो गए। मैंने आपको एक होमवर्क दिया है क्या, कि आपको बताना है, मैंने पहले भी कई बार बताया हुआ है कि उड़िया का नाम बदलकर उड़िया जो किया गया था वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट से किया गया था, ठीक है। आप लोगों का ये होमवर्क है और आप लोगों को जरूर जरूर बताना है, ठीक है। देखो इन्हें गोलगप्पे याद आ रहे हैं, तुम तुम्हारी रुक जाओ, तुम पता है तुम्हें एक बाहर का खाना वाना सब छोड़ दो।
Yes, seventy fourth amendment act 1992 से। इसके अंदर कितने मामले हैं? 29। और इसके अंदर कितने मामले हैं? 18 मामले हैं। अब बताओ कि अब किसी को किसी भी schedule के अंदर कोई कंफ्यूजन है? सारे के सारे शेड्यूल्स याद हो गए, अब भूलोगे तो नहीं। अगर ये ट्रिक याद है टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, तो तुम्हें ये सारे शेड्यूल्स याद रहेंगे, सारे अनुसूचियां याद रहेंगी। ये राधिका पहले सिर्फ पढ़ती थी और अब ये बात भी करने लग गई है। राधिका तुम्हारी भी डिजिटली पिटाई होगी, रुक जाओ। तो सीधी साधी बच्ची को इन्होंने वो कर दिया। छुट्टी हो गई क्या? रुको तुम्हारी छुट्टी कराती हूँ अभी। अरे रुक जाओ भाईबा, रुक जाओ रुक जाओ, अभी ठीक ठीक है। अच्छा आपके एग्जाम चल रहे थे, ओके निधि। किसी को कोई डाउट? अच्छे से सबको समझ आ गए? अ, मैंने सेवन तो आपको फिर से समझाया तो था सचिन, आपने सुना ही नहीं। सेंटर और state गवर्नमेंट के बीच बच्चा पावर्स को डिवाइड किया हुआ है सेवेंथ schedule के अंदर, तीन लिस्ट की फॉर्म में, union list, state list, concurrent list, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। संघ सूची के मामलों पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी, फिर राज्य सूची के मामलों पे राज्य की सरकार, और समवर्ती पे दोनों, और दोनों के बनाए गए लॉज में क्लैश हो गया तो सेंटर का बनाया गया कानून ही माना जाएगा। और कोई भी मामला जो तीनों लिस्ट में नहीं होगा उस पर कानून बनाने की शक्ति भी सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी, उसी को अपन लोग रेजिडरी पावर्स, आवश्यक शक्तियां कहते हैं। ठीक है, यस अनुराधा, नहीं ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट नहीं है, तुम लोग मुझे बताओगे, वो होमवर्क मैंने तुम्हें दिया है। ठीक है राधिका, सब चीजें जरूरी हैं। मैम को सब पता है कौन कौन बतियाता है। अच्छा सैम तो आज मुझे दिखा ही नहीं है। क्रिस्टल क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। मैं तो बिल्कुल बात नहीं करता। हाँ हाँ तुम सब लोग बिल्कुल बात नहीं करते, बात तो मैं करती हूँ, तुम लोग थोड़ी ना करते हो, तुम लोग तो सिर्फ पढ़ते हो, मैं सिर्फ बात करती हूँ, है ना। ओके मैम, बाय बाय। अच्छा बड़ी जल्दी भागने की लग गई तुम्हें। तो असिस्टेंट वेस्ट मैनेजमेंट ऑफिसर और उनकी एग्जाम डेट आ गई है, आप बैच में एनरोल करा सकते हैं Y three nine four code use कर कर। ठीक है, आज से UPPSC का फाउंडेशन बैच मॉर्निंग वाला भी आपका शुरू हो रहा है, उस बैच में भी एनरोल करा सकते हैं Y three nine four code use कर, तो आपको सेवेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोड क्या याद रखना है, Y three nine four. N C E R T हो गया, BPSC हो गया आपका कोई भी। अच्छा तुम थे, बहुत बड़ा, अरे न लाइक को क्लियर हो गया, हाँ क्लियर हो गया, गुड। अभी तक जो सेशन को लाइक नहीं किए जल्दी से लाइक कर दो, अभी तक नहीं किया है तो सेशन को लाइक कर दो। इस पीडीएफ को हटाते हैं, रुको कहाँ से हटेगी ये, मैं फिर आपको दिखाती, हट नहीं रही है ये मुझसे, चलो कोई बात नहीं, बाद में टीम देखेगी खुद से। अब करते हैं अपन लोग सेशन को यहीं एंड, मिलेंगे शाम को छः बजे की क्लास में। अभी साढ़े बारह बजे आईएएस वाले चैनल पर एक छुटकू सा सेशन है, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ एनसीईआरटीज, तो आप सब उस सेशन को भी अटेंड कर सकते हैं। फिर हम लोग मिलेंगे सवा एक बजे के करीब, फिर फोर फोर्टी फाइव पे यूपी वाले चैनल पर मैं लिंक शेयर कर दूंगी। अभी अपन लोग इस सेशन को यहीं एंड करेंगे, मिलेंगे शाम को छः बजे, और आप सभी लोग सेशन को ज़रूर टाइम से अटेंड कर लिया कीजिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, मिस मत किया करो। Thank you so much for attending the session, bye bye, take care, जय हिंद। और कमेंट कर कर होमवर्क भी बताना है और कमेंट कर ये भी बताना है कि सेशन कैसा लगा। मिलेंगे सेम टाइम पर, सेम जगह, सेम मैम के साथ और इतने प्यारे प्यारे बच्चों के साथ। Bye bye, take care.